दोस्तों यह Hyundai E1 Car है बेस मडल जो भी बेस मडल की कार्स आती है उसमें लेफ्ट साइड में साइड मिरर व्यू नहीं दिया जाता है तो इसमें हम अलग से साइड मिरर व्यू लगाएंगे तो पहले हम इसका रिव्यू कर देते हैं फिर इसको इसको इंस्टॉल करके आपको द इसका पुरा बॉड़ी के साथ आता है तो मैं आपको राइट साइड का दिखा दीता हूं जैसा राइट साइड का है वैसे ही यह भी है ठीक है उसी तरह यह भी है है तो हम क्या करेंगे इसको इसको रिमॉब करेंगे इसको रिमूब करके फिर इहांरिके लगा दे लिकेंगी तो जिस एक्षी तरह किसे हम इस चाहिए एक दम उसी के अफ्याइब अघा पूतिप हो जाएगा तो कैसे होता हो में आपको करके दिखाते हैं सबसे पहले हम इस cover को remove करेंगे इसको remove करने के लिए एक screwdriver लेना है और की मदद से इसको थोड़ा सा हमे и push कर देना है वी से बाहर आ जाता豪ль ये इस में rubber locking है ये लॉकिक आज से इस hole में जाके लॉक हो ज्याता है और ये फस जाता है तो इस तरह से यह कवर रिमूब होगे, अब इसको भी निकालना है हमें, इसको पूरा कवर निकालके फिर हम मीरर को लगा देंगे, तो यह हमें नट्स खोलना पड़ेगा, इस पैनर की मदद से, और यह नट्स को खोलके हम उसको जो पीछे आप कवर देख रहे हैं, यह कवर को हमें निकाल देना है, ठीक है, तो इस तरह से यह कवर को हम रिमूब कर देते हैं, यह कुछ नहीं है, बस एक नट्बोल्ट से जो है टाइट रहता है, तो इस नट्बोल्ट से हम इसको यहां पर टाइट कर देंगे, ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह मै तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइक हमको प्रेस करके नटको स्पॉन कर दें ताकि हमारी आन्मिलोडी आपको मिलती रहे तो दोस्तों इस तरह से हम इसको टाइट कर देंगे तो दोस्तों यह पूरा फिटिंग कर दिए मैं आपको दिखाता हूं अंदर से अब यहां पर यह कवर जो है हम लगा दीते हैं तो फ्रेंट्स इस तरह से आप भी अपनी कार में खुद से ही लगा सकते हैं और काफी पैसे बचा सकते हैं इसको अफ्लाइन पर्चेस करें हमारी ड्वाइस ही है अगर अंलाइन पर्चेस करेंगे तो आपको थोड़ा महंगा भी मिलेगा छेके दोस्तों वीडियो